ये मैसेज सभी लड़कियों, बहनों और माताओं के लिए है, क्योंकि अपनी सुरक्षा अपने हाथ में है। पहली बात कि आप किसी पर आँख बंद करके भरोसा नहीं कीजिए, चाहे वो अपना है या पराया। दूसरी बात, किसी भी जानने वाले और अनजान व्यक्ति के साथ कहीं भी किसी को बिना इन्फॉर्म करे, बिना बताए हुए कहीं ना जाएँ, क्योंकि पता होना चाहिए कि आप किसके साथ गए हैं और कहाँ गए हैं। तीसरी बात, कभी भी किसी भी लड़का हो या आदमी हो या औरत हो या लड़की हो, किसी को भी एक किसी के ऊपर भी भरोसा नहीं कीजिए, क्योंकि इस दुनिया में, आज की दुनिया में हम किसी के ऊपर भी भरोसा नहीं कर सकते हैं आंख बंद करके। चौथी बात, हमेशा एक मैसेज डालें, जैसे भी आप सोचते हैं एसएमएस डालें, व्हाट्सअप डालें। अगर कभी आपको कहीं जल्दी जाना पड़े तो मैसेज डाल के, वॉइस मैसेज है ये एस मैसेज लिख के ज़रूर डालें, जिससे आपके परिवार वालों को पता हो कि आप कहाँ जा रहे हैं। अगली बात, आप जिस बंदे के साथ जा रहे हैं, अगर जानने वाला है तो उसका नाम बताइए और उसने आपको कहाँ ले जाने के लिए बोला है वो भी बता के मैसेज दीजिए। अगली सुरक्षा की बात, अगर आप टैक्सी में ट्रैवल कर रहे हैं तो भी आप टैक्सी वाले का नंबर या आप उसकी फ़ोटो खींच सकते हैं जब आप होता है, उसके लिए कोई आपको मना ही नहीं कर सकता, और फ़ोटो को शेयर कर दीजिए, जिससे आपको पता हो आपके घर वालों को कि आप कब कहाँ से शुरू कर रहे हैं और कब तक पहुँच जाएंगे। और अगली बात, हो सके तो आप बीच में घर वालों से बात भी कर सकते हैं, जिससे उसको पता हो कि आपने घर में बता दिया है कि आपने मैसेज दे दिया है। तो अगला बंदा कोई भी गलत काम करने से पहले दस बार सोचेगा कि हमें ये गलत काम नहीं करना है।
और और जो अगली इम्पोर्टेंट बात है, वो है कि आप किसी के साथ भी जाएँ, सतर्क रहें, अलर्ट रहें, आँख बंद करके किसी भी चीज़ में ना पड़ें, बिकॉज़ सावधानी हटी दुर्घटना घटी। चाहे आप पार्टी के लिए जा रहे हैं, चाहे आप वैसे मिलने जा रहे हैं, आजकल क्योंकि आप देखते हैं कोई भी ड्रिंक में भी कुछ मिला देता है, एक बंदा ले जाता है, कई सारे जुड़ जाते हैं। इसलिए ध्यान रखिए कि कैसे एक एक करके कोई जुड़ रहा है, प्लान्ड है, कैसे चीज़ें हैं। और जो एक जो चीज़ और देखने में आती है, कभी भी आप गाड़ी में किसी के साथ जा रहे हैं, किसी को भी बैठने की परमिशन नहीं दीजिए, चाहे वो ऑटो वाला है, इंडिविजुअल अगर आपने अलग से लिया है, चाहे वो कैब है, उन सब में भी आपको प्रिकॉशन करना पड़ेगा। अगर आपको कोई किसी फ्रेंड भी ले जा रहा है तो भी उसको किसी को भी गाड़ी रोकने की इजाज़त नहीं देनी चाहिए जो बीच में रोकते हैं, क्योंकि ये सारी सावधानियाँ हमें ही बरतनी होगी, हमें ही देखना पड़ेगा हम किस रास्ते जा रहे हैं। जनरली ये देखा गया कि आप बैठते हैं और फ़ोन पे बिज़ी हो जाते हैं और देखते भी नहीं कि आपको वो कहाँ लेके जा रहा है। अगर आप सतर्क रहेंगे तो बंदा दस बार सोचेगा कि ये भी अलर्ट है। आप उससे क्वेश्चन कीजिए, ये किस रास्ता कहाँ तक जा रहा है, कैसे जा रहा है और कौन से रास्ते से ले जा रहे हैं। कोई भी अगर दूसरा रास्ता करने की कोशिश करता है बंदा, टैक्सी ड्राइवर है, ऑटो ड्राइवर है या कोई, तो आप उसको, आपका हक बनता है चेक करने के लिए कि आप मेन रोड से जाएंगे, कोई भी शॉर्टकट रास्ते से हमें नहीं ले जाएंगे। तो अगर हम ये सारी बातों का ध्यान रखेंगे तो मेरे ख्याल से हमारी सुरक्षा में थोड़ा सा सुधार आएगा। और दूसरा, ये जो लिफ्ट लेने की आदत पड़ गई है हमें, लिफ्ट भी किसी से नहीं लीजिए। किसका भरोसा है आपको? और स्पेशली रात में तो बिल्कुल भी ना सोचिए। कभी देखा गया है कि कभी ट्रक में मांग रहे हैं, कभी बस में अकेले जाने की कोशिश कर, जहाँ कोई भी अकेला है, अकेली बस है, अकेला कुछ है, उसमें बिल्कुल मत लीजिए। और दूसरा, जो कैब में जो कहते हैं कि आप हम बुक नहीं करेंगे, आप हमें कैश दे दीजिएगा, उसमें तो बिल्कुल मत पड़िए, क्योंकि उनका रिकॉर्ड नहीं रहेगा। तो हमेशा रिकॉर्डेड काम में करिए, जिससे उसके ऊपर भी एक चेक रहेगा और आप भी सेफ रहेंगे। तो ये है मेरा आज का मुद्दा जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, और सुनिएगा और उस पर अमल कीजिएगा। धन्यवाद।